चीन को छप्पन इंच दिखाने की बजाय, संसद भवन में चर्चा करने की बजाय छप्पन इंच वाली पार्टी सदन में चर्चा करने से साफ भाग रही है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुन रहे हैं। दोस्तों, जब जब सदन में चर्चा के लिए विपक्ष घेरने की कोशिश करता है, तब तब ये लोग सदन से चुप हो जाते हैं और शोर मचाने लगते हैं। देश की सुरक्षा का सवाल है और आप बात ही नहीं करना चाहते। आखिर कब तक मुद्दों से भागेंगे? कब तक ऐसे लोगों को गुमराह किया जाएगा? दोस्तों, तवांग में भारत और चीन के सैनिकों के बीच हुई झड़प के मुद्दे को विपक्ष ने आज जोरों शोरों से सदन के, दोनों सदन के इनफैक्ट अंदर आवाज उठाई। राज्यसभा में कांग्रेस सांसद प्रमोद तिवारी ने मांग की कि इस मुद्दे पर विस्तार से चर्चा कराई जाए। वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि कल उन्होंने इस संबंध में प्रस्ताव रखा था कि वो इस पर विस्तृत चर्चा चाहते हैं, क्योंकि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अपने संबोधन में कई जानकारियां नहीं दी। खड़गे ने कहा कि अगर सरकार इस मुद्दे पर चर्चा नहीं कराती है तो सदन में बैठने का कोई मतलब ही नहीं है। उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी सेना के साथ खड़ी हुई है। हंगामा बढ़ने के बाद विपक्षी सांसदों ने राज्यसभा से वॉकआउट तक कर दिया। तवांग के मुद्दे पर संसद के शीतकालीन सत्र में लगातार हंगामा के आसार जो है वो दिखाई दे रहे हैं। आज भी वॉकआउट किया गया है, आज भी हंगामा हुआ है। लोकसभा के अंदर कांग्रेस सांसद ने वर्कआउट कर दिया है। कांग्रेस सांसदों का नेतृत्व सोनिया गांधी और अधीर रंजन चौधरी ने किया। इससे पहले मल्लिकार्जुन खड़गे ने तवांग में हुई झड़प के मुद्दे पर विपक्षी दलों के नेताओं के साथ बैठक की। इस बैठक में DMK, Sapa, National Conference, Congress, Shiv Sena, CPM, CPI, JDU, VCK, Muslim League, Kerala Congress, AIDF, NCP, AAP, TRS, M, ADMK और आरएलडी के नेता मौजूद रहे। मंगलवार को भी संसद के दोनों सदनों में तवांग में हुई झड़प के दौरान जोरदार हंगामा हुआ और विपक्षी सांसदों ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सदन में आकर इस मुद्दे पर अपना बयान जारी करने की मांग तक रख डाली। इसके बाद रक्षा मंत्री इस मामले में बयान जारी करते हुए नजर आए। तवांग के यांगास्ते इलाके में हुई झड़प को लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार को जबरदस्त तरीके से घेरा। कांग्रेस के प्रवक्ता और सांसद गौरव गोगोई ने कहा कि रक्षा मंत्री ने संसद में इस मुद्दे पर कोई सवाल तक नहीं दिया, बस अपना ही कह दिया। उन्होंने कहा कि सरकार को इस अहम घटनाक्रम पर विवरण देना चाहिए, लेकिन वो भाग खड़ी हुई। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे ने मंगलवार को कहा कि रक्षा मंत्री संसद में आए, अपना बयान पढ़ा और बाहर चले गए। वो चर्चा करने के लिए तैयार ही नहीं थे। इसका राजीव गांधी फाउंडेशन से कोई संबंध ही नहीं। अगर इससे हमारी किसी भी तरीके की गलती है तो हमें फांसी पर लटका देना चाहिए। खड़गे ने यह भी कहा कि उपसभापति ने कहा था कि हमें स्पष्टीकरण का मौका दिया जाएगा, लेकिन उन्होंने नहीं दिया। हमारी बात भी सुनने को तैयार नहीं हुए। ये देश के लिए अच्छा संकेत नहीं है। दोस्तों, राजनाथ सिंह ने कल कहा था, यानी कि 9 दिसंबर 2022 को पीएलए टू प्लस में तवांग एलएसी का उल्लंघन कर नियम तोड़ा। भारतीय सेना ने पीएलए को अतिक्रमण से रोका, उन्हें उनकी पोस्ट पर जाने के लिए मजबूर कर दिया। इस घटना में दोनों ओर से कुछ सैनिकों को चोटें भी आई। हमारे किसी भी सैनिकों की ना तो मृत्यु हुई और ना ही कोई गंभीर रूप से घायल हुआ।
समय से हमने हस्तक्षेप किया, इसकी वजह से चीनी सैनिक वापस अपने मुल्क लौट गए, अपनी सीमा पर लौट गए। इसके बाद लोकल कमांडर ने 11 दिसंबर को चाइनीज कमांडर पार्ट के साथ व्यवस्था के तहत फ्लैग मीटिंग की। चीन को ऐसे एक्शन के लिए मना किया गया और शांति बनाए को रखने को कहा गया। कूटनीतिक स्तर पर भी मुद्दा उठाया गया। हमारी सेनाएँ भौमिक अखंडता को सुरक्षित रखने के लिए प्रतिबंधित है, किसी भी प्रयास को रोकने के लिए तत्पर है। विश्वास है सदन सेनाओं की वीरता और साहस को समर्थन देगा। ये संसद बिना किसी संयम के भारतीय सेना को शौर्य, पराक्रम और क्षमता का अभिनंदन करेगी। इससे पहले भी तवांग झड़प को लेकर संसद में भारी हंगामा हुआ था। दोस्तों, इस मुद्दे पर गृह मंत्री अमित शाह मीडिया से बातचीत करते हुए नजर आए। संसद के बाहर कहा कि भारत की एक इंच जमीन पर चीन कब्जा नहीं कर सकता है। उन्होंने कहा कि हमारे सैनिकों ने बहादुरी दिखाई है, कांग्रेस दोहरा व्यवहार दिखा रही है। कांग्रेस ने प्रश्नकाल चलने नहीं दिया, हमने जवाब देने की बात कही थी, उसके बावजूद उन्होंने संसद नहीं चलने दी। शाह ने यह आरोप लगाया कि चीन पर कांग्रेस का रवैया दोहरा है। राजीव गांधी फाउंडेशन का सवाल प्रश्नकाल में रखा गया था। मैं बता दूँ कि इसका एफसीआरए लाइसेंस रद्द कर दिया गया। इसी पर सवाल था। उस फाउंडेशन को चीन से पैसे मिले, एक दशमलव अड़तीस करोड़ रुपए मिले थे। कांग्रेस शासन ने उन्नीस सौ बासठ में चीन में हजारों एकड़ जमीन हड़प ली थी। वहीं असदुद्दीन ओवैसी ने तवांग इलाके में हुई झड़प मामले में सरकार को घेरते हुए सवाल किया। उन्होंने कहा कि भारत चीन सैनिकों के बीच झड़प 9 दिसंबर को हुई थी। इस दौरान पार्लियामेंट चल रहा था, तो सरकार ने इसकी जानकारी पार्लियामेंट के अंदर क्यों नहीं दिया, उसी दिन क्यों नहीं दिया? हमें तीन दिन बाद मीडिया बता रहा है कि हमारे बहादुर सैनिक घायल हो गए हैं। मुझे देश की आर्मी पर पूरा भरोसा है, लेकिन देश में एक कमजोर लीडरशिप है। मोदी सरकार चीन का नाम लेने से घबराती है, चीन का नाम सुनते ही कांपती है और इस पर वो चर्चा करना नहीं चाहती है। तीन दिन बाद वो सदन में बता रही है, तीन दिन बाद सदन में भी माफ कीजिएगा नहीं बताया गया, मीडिया में ये खबर आई और मीडिया से ये पता चला कि हमारे सैनिक जो हैं वो घायल हो गए हैं, हमारे सैनिक से झड़प हुई है। उसके बाद जब राजनाथ सिंह को घेरने की कोशिश की गई, उनसे सवाल पूछने की कोशिश की गई, तो वो तीन मिनट तक आते हैं और अपना पूरा बयान देते हैं और चल पड़ते हैं। उनसे कोई पूछ नहीं सकता है। विपक्ष का क्या भूमिका है दोस्तों? विपक्ष का भूमिका है कि वो सवाल करता है, वो सवाल पूछता है, लेकिन यहाँ पर विपक्ष की भूमिका पूरी तरीके से ख़त्म कर दी गई है। सदन हो, बाहर हो, मीडिया हो, हर तरफ ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। चीन मुद्दे पर अगर आप सवाल कर रहे हैं, जो कि विपक्ष का काम है, वो अपना काम कर रहा है, तो वहाँ पर सवालों का जवाब नहीं दिया जा रहा है। आज भी वही हंगामा, वही शोर, वही शराबा वही हंगामा करते हुए वॉकआउट कर दिया गया। क्या इसी तरीके से हमारे देश के मुद्दों पर पट्टी और मिट्टी डाल दी जाएगी कि हम बात नहीं करेंगे, हम सिर्फ आदेश देने देने वाले हैं, हम सिर्फ आते हैं, सुना देते हैं, पढ़ देते हैं और चल जाते हैं। अब देखिए दोस्तों, सोशल मीडिया पर किस तरीके से लोग लिख रहे हैं, ज़रा उसको भी ध्यान दीजिए। और कुछ लोग ऐसा ट्वीट लिख रहे हैं जिसको देखकर ऐसा लगता है कि उनके अंदर इंसानियत जो है वो ज़रा सा भी नहीं बची, उनके अंदर इंसानियत नाम की चीज़ है ही नहीं, वो मुर्दा हो चुके हैं। वो ट्वीट भी आपको दिखाऊंगी कि कैसे कैसे लोग ट्वीट कर रहे हैं। हालांकि सवाल पूछा जा रहा है, लेकिन चीनी मामले पर कहाँ का मुद्दा कहाँ लाकर लगाया जा रहा है और कैसे एक निर्दोष को दोषी बनाकर चीनी बताया जा रहा है, ये भी आपको बताऊंगी और ये मीडिया का काम है। तो सबसे पहले दोस्तों आप एक ट्वीट देखिए। तिहाड़ी चौधरी जो है वो Aaj Tak पर चीन को लेकर खबर कर रहा था, ब्लैक एंड वाइट, और इसके ब्लैक एंड वाइट में सिर्फ और सिर्फ नेहरू के अलावा, कांग्रेस के अलावा, उसको कोसने के अलावा कुछ नहीं है। Aaj Tak और तिहाड़ी ने लिखा कि नेहरू की भूल, तिब्बत पर अवैध कब्जा कबूल, चीन पर नेहरू की नीति नासूर बन गई। ये इसी वीडियो पर ही ट्वीट करते हुए कृष्णकांत जो हैं पत्रकार, जर्नलिस्ट जो भी कह सकते हैं, वो लिख रहे हैं कि भारत ने पहली बार तिब्बत को चीन का हिस्सा माना। 2003 में जब अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री थे, गोदी मीडिया की ये पूछने की हिम्मत नहीं थी कि आठ साल नरेंद्र चीन के सामने सरेंडर क्यों है। कल से सारी नफरती डॉगीज़ को नेहरू से कड़ा सवाल पूछने का काम जो है वो मिल गया है और लगा दिया गया है। ये नेहरू से सवाल पूछ रहे हैं, स्थिति क्या है नेहरू बताएंगे आकर, जो कि अब है भी नहीं। संदीप सिंह भी लिख रहे हैं कि गोदी मीडिया और भाजपा नेताओं की हर चीज़ के लिए नेहरू ही जिम्मेदार है। आगे रोशन भारद्वाज लिख रहे हैं ट्वीट करके कि ये पैसा वसूली गैंग का सरगना जो तिहाड़ी में नाली के कीड़ों की तरह जीवन बिता रहा है, वो कीड़ा हमारे देश के विकास जे रचयिता पंडित नेहरू के बारे में बकवास कर रहा है। बहुत जल्द नाली जे की नाली के कीड़े सुसु धीर नाली में पाया जाएगा फिर से। देखिए किस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल इन लोगों के लिए होता है। हालांकि मैं पढ़ना नहीं चाहती हूँ, लेकिन फिर भी सोशल मीडिया पर ऐसे ही शब्दों का इस्तेमाल होता है इन लोगों के लिए। प्रवीण आईएनसी के पेज से ट्वीट किया गया है, कांग्रेस का पेज है। लाल आंख कब दिखाएंगे जनता को ये बताओ, भूल किसकी थी ये नहीं कि भूल कहाँ कब किससे हुई, इस पर तो आप कर ही रहे हैं सवाल, लेकिन आज जो सवाल करना है, जिससे सवाल पूछना है, उसको लेकर आप किस तरीके की दलाली और चाटुकारिता में लीन है, ये देश की जनता देख रही है। आगे सैयद शोएब लिखते हैं कि झूला झुलाएं PM Modi, गले मिले PM Modi, चीन से सीमा विवाद हो तो नेहरू जिम्मेदार, ये कैसे है?
आगे बेरोजगार मध्य प्रदेश नाम का पेज है, वो लिख रहा है कि सुधीर चौधरी कौन सा नशा करते हो जो हर जगह नेहरू और गांधी को गाली देते हो, ये तो तुम जैसे को बोलने की आज़ादी है इन्हीं लोगों की वजह से। आगे देखिए एक ट्वीट है अनिल दीप का, भाई ये हो क्या रहा है, हमारे न्यूज़ चैनल्स को लगता है अब तो वास्तव में भारत बदल रहा है, ये सबसे बड़ा खतरा है भारत के लोकतंत्र के लिए। Aaj Tak जैसे बड़ा न्यूज़ चैनल ऐसे एंकर्स को कैसे ज्वाइन कर रहा है, Aaj Tak नहीं है नाम, केवल कांग्रेस के पीछे रख लो अपना नाम, क्योंकि Aaj Tak तो आपने बेकार नाम रखा है, कांग्रेस के पीछे नाम रखो कि कांग्रेस के पीछे हम कैसे पढ़ते हैं, ये देश की जनता को बताना चाहिए। आगे सरपंच पटेल नाम के यूज़र लिख रहे हैं कि तुमको तो दलाली करने के अलावा कोई काम ही नहीं आता, दिन बीजेपी कांग्रेस वालों के तलवे चाटते रहते हो, अस्सी प्रतिशत मीडिया वाले। आगे एक और ट्वीट है इसी पेज से सरपंच पटेल के कि ओए गाली का इस्तेमाल किया, बैठकर भाषण दे रहा है, तेरे को पता है वहाँ क्या हो रहा है, पता है तुझे वहाँ के फौजी भाई किस हालात में दिखाई दे रहे हैं, तू वहाँ तो वहाँ क्या हुआ है, औकात है तेरी दिखाने की, तो वहाँ जाकर पूछ वहाँ ड्यूटी करने वालों से। देश को कमज़ोर करने से सबसे बड़ा हाथ मीडिया का है, ये मत भूल। ये सब इनको गाली दे रहे हैं। मीडिया का जो रवैया है, जिस तरीके से मीडिया सवाल पूछने की बजाय नेहरू को जो है कोसने में लगा हुआ है। आगे एक और ट्वीट है दोस्तों, दीपक चौरसिया, जो कभी टल्ली होकर खबरें पढ़ा करता था, आजकल बेरोज़गार है, लेकिन बेरोज़गारी का काम जो है वो बहुत अच्छे से निभा रहा है आका के सामने कि कैसे जो है आका को खुश किया जाए। अब देखिए किस तरीके से जो है चीन मुद्दे पर क्या लिख रहा है, ये डिलीट कर दिया है दोस्तों ट्वीट। ये चीन मुद्दे पर पहलू खान और अखलाक को गाली दे रहा था और कह रहा था कि पहलू खान अखलाक जो है चीन चीनी जैसे लोग जो हैं वो पूरी तरीके से जैसे कब्ज़ा किया है, जैसे यहाँ पर लोग वामपंथी लोग छाती पीट रहे हैं, उस टाइम अखलाक और पहलू खान के टाइम पर छाती पीट रहे थे, ऐसा ट्वीट किया था, मैंने अपनी आंखों से देखा था। और अभी ये ट्वीट डिलीट हो गया है क्योंकि लोगों ने इनको गाली से धोना शुरू कर दिया था कि अखलाक और पहलू खान क्या चीन से आया था, अखलाक और पहलू खान की हत्या हुई थी, लिंच किया गया था, लेकिन इन लोगों की जो कहा था ना मैंने, इंसानियत मर चुकी है। तो ये लोग कहाँ क्या बोलेंगे, कहाँ का मुद्दा कहाँ लाकर लपेट देंगे, कुछ समझ में नहीं आएगा। और ऐसे ऐसे लोग पत्रकार बन जाते हैं, बड़े पत्रकार, और पत्रकारिता के नाम पर क्या जहर और क्या चरस बोते रहते हैं, ये सब आपके सामने है। दोस्तों इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ The Nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।